जो लोग भगवान पर विश्वास करते हैं, उनके जीवन में दुख क्यों आता है? और यदि दुख आ भी जाता है, तो क्या इनिश्चित है कि सुख आएगा? कब आएगा सुख? और कैसा सुख होगा वो? क्या दुख सच में खत्म हो जाता है? यदि जानना चाहते हो, तो ये प्रसंग बड़े ध्यान से सुनिएगा, क्यों आता है दुख? किस लिए आता है दुख? हरे किश्ण दोस्तों, मैं हूँ अनुच्शर्मा भगवान के एक भक्त हुए सदावर्ती महाजन बहुत पहले की बात है सदावर्ती महाजन अपने गुरू की आज्या का पालन करते थे बहुत धर्म कर्म करते थे जो गुरू ने कह दिया, वो पत्थर की लकीर है तो एक बार उनके गुरू ने कहा कि जीवन में हमेशा संतों की, साधों की सेवा करना, निस्वार्त सेवा करना चाहे वो गलत करें या सही करें, तुम्हें अपना कर्म सही करना सुख और दुख के लिए स्विकार ये भाव में रहना दुख आये तब भी उतनी प्रसनाता के साथ स्विकार करना जितनी प्रसनाता के साथ सुख स्विकार करो कभी घबराना मत ये सेवा भाव हमेशा रख रहा हूं चाहे हालात कैसे भी हूं सदावर्ती महाजन जी ने कहा कि ठीक है गुरुदेयों जैसी आपकी आग्या बड़े दूर दूर से सादू संत आते थे उनके घर पर सदावर्ती महाजन के पास भूद धन था और इतना धन होने के बाद भी इतने साहुकार होने के बाद भी उनका मन बड़ा कोबल था उनका हिरदय बड़ा कोमल था बड़ा दया भाव था उसमें सबकी सेवा करते थे दूर दराज से सादू संत आते थे सबको भोजन करवाते सबकी सेवा करते एक दिन एक सादू आये सादू महाराज को उनका सेवा भाव बड़ा अच्छा लगा सदावर्ती महाजन जी को बोले कि मैं चाहता हूँ कि मैं आपके यहां निवास करो मैं यहीं रहना चाहता हूँ कहीं और नहीं जाना चाहता हूँ सदावर्ती महाजन जी ने कहा कि ठीक है आप यहीं रहिए मुझे सेवा का मौका देजिए मैं आपकी सेवा करूंगा वो साधू बड़े चाव से वहा रहने लगे बहुत इकता उनको आकरशित कर रही थी लेकिन सदावर्ती महाजन तो उनकी सेवा कर रहे थे उनके लिए तो वो साधू ही थे सदावर्ती महाजन जी को अपने गुरू का आदेश पता था कि संतों की सेवा करनी है बिना किसी प्रश्न के बिना किसी शंका के सेवा भाव में लगे रहते थे सदावर्ती महाजन जी का एक बेटा था बेटे के साथ ये जो साधू इनके यहां रुके थे इनका बड़ा प्रेम हो गया उसके साथ खेलते थे उसके साथ बैठते थे, बाते करते थे, घूमने जाते थे सदावर्ती जी को ये देखकर बड़ा अच्छा लगता था कि एक साधू के साथ मेरा बेटा रहता है अच्छे संसकार मिलें अच्छा ज्यान प्राप्त होगा एक दिन ये साधू सदावर्ती महाजन जी के बेटे को जंगल मिले कर गए सदावर्ती महाजन जी का बेटा बहुत आभुशन पैनता था तो कि पिता बड़े साभुकार थे धन धन्य की कमे ही नहीं थी तो इन सादू के मन में लालच आया लालच आया तो इन्होंने इनके बेटे की हत्या कर दे और सारे आभुशन उतार करके छुपा दिया और वहीं जंगल में उस बेटे को एक गड़ा खोद करके उसमें दबा दिया और चुपचाप घर वापिस आ गए इधर सदावर्ती महाजन जी ने देखा कि सुबह से धोपैर हुई धोपैर से शाम हुई और बेटा घर वापिस नहीं आया तो पूछना शुरू कुछ इन सादूजी से भी पूछा तो इन्होंने कहा कि नहीं मैंने तो नहीं देखा कहीं गया होगा खेलने आता ही होगा रात्त्री हो गई चिंता बढ़ती जा रही थी अगले दिन की सुबह हो गई समझ मैं नहीं आ रहा था सदावर्ती महाजन जी ने धिंडोरा पिटवा दिया हर जगे धिंडोरा पिटवा दिया कि जो भी मेरे बच्चे को ले करके आएगा जितने आभूशन उसने पहने हैं वो सब मैं उसे दे दूँगा इतने में एक वेक्ती आया सदावर्ती जी के पास आकर के कहा कि मैं जानता हूँ कि आपका बेटा कहा है सदावर्ती जी ने पूछा कि बताओ मेरा बेटा कहा है सदावर्ती जी को ले करके वो उस जंगल में गया जहाँ इस सादू ने इसके बेटे को दबाया था वो गड़ा खोदा और दिखाया कि तुम्हारा बेटा यहां दबा हुआ है सदावर्ती जी तो ऐसे स्थिर हो गए बोले किसने किया यह तो उस वेक्ती ने बताया कि जो सादू आपके घर रहता है उसने किया यह सदावर्ती जी को गुस्सा आया उस वेक्ती से कहा कि यह तो जो हो गया है वो हो गया है यह तो इश्वर की लीला है जो उसने रचा है वो होगा इसे कोई नहीं लोग सकता लेकिन तू बचना चाहता है तो चला जाए यहां से तूने मेरे बेटे को मारा है उसकी हत्या किया और यहां दबाया है दन के लालच में और यदि तू चाहता है कि मैं तुझे छोड़ दूँ तो चला जाए यहां से तो कभी भी जिंदगी में उस साधू का नाम मत लेना हो तेरे मुक्ष से उस साधू का नाम निकलना नहीं चाहिए जा यहां से व्यक्ति घबराता हुआ डरता हुआ वहां से चला गया उसे बड़ा आजीब लगा यह कैसा व्यक्ति है मैंने इसके बेटे के हत्यारे का नाम इसको बताया और इसने मुझे यहां से भगा दिया और कहा कि उसका नाम भी मतले है सदावर्तीजी ने अपने बेटे की लाश ली और उसका अंतिन संसकार की अंतिन संसकार करके घर वापिस आ गए तेख रहे थे वो जो सादू घर पे थे घबराये हुए डरे हुए चिंतित है सदावर्तीजी ने उनको कुछ भी नहीं का धीरे धीरे इन सादू को अपने आप से गलानी महसूस होने लगी मन वैथित रहने लगा आवेश में लालच में आकर के हत्या तो कर दी थी लेकिन आवेश और लालच कुछी समय का होता है उसके बाद तो जीवन की सारी भावनाएं सारे उन्माद वो जागरित होते वो जो प्रेम उस बच्चे से था उसकी हत्या नहीं होई थी हत्या उस बच्चे की होई थी वो बच्चा रह रहे करके याद आ रहा था सादू को अपराद बहुत हो रहा था अपनी गलती समझ में आ रही थी कि जिसने इतनी सेवा कि जिसने आश्रे दिया उसी के साथ मैंने दोखा किया इसके बच्चे की हत्या कर दी इसने मुझे इतना कुछ दिया थोड़ी से आभुशनों के लिए हत्या कर दी ये गलानी लगातार हो रही थी अपराद बहुत लगातार हो रहा था इधर सदावर्ती जी उनकी सेवा कर रहे थे जैसे पहले करते थे मन में कोई भी इस तरह का भाव नहीं था जिसमें रोश हो, क्रोध हो, शिकायत हो और देख रहे थे किस तरह निरंतर वो साधू अपने आप भीतर ही भीतर दुख में घुलता जा रहा है चेहरे का तेज खत्म हो रहा है शरी ढल रहा है तो एक दिन सदावर्ती जी की पत्नी ने कहा कि साधू महराज अत्यन दुखी है परेशान है सच्चे वैकती है अच्छे इंसान है इनको कहो कि अपनी बेटी का विवाँ हम इनसे करना चाहते है सदावर्ती की पत्नी नहीं जानती थी जो सदावर्ती जी जानते थे फिर भी सदावर्ती जी ने कहा कि ठीक है उन साधू से बात की कि मैं अपनी बेटी का विवाँ आपसे करना चाहता हूँ ताकि वो आपकी सिवा करे आपके सानिध्य में रहेगी अच्छे संसकार मिलेंगे अच्छे विचार उत्पन्न होंगे और आपसे अच्छा सानिध्य कहीं मिलेगा ने आप जैसा पती उसे कहीं मिलेगा ने तो मेरी एकरारतना स्विकार करे ये बात सुनकर साधू जो है अपने भीतर जब जाक कर देख रहा था तो लगातार अपने भीतर ही भीतर भीतर ही भीतर खत्म हुए जा रहा है सोच रहा था कि हो क्या रहा है ऐसा व्यक्ति कैसे हो सकता है कोई अपने ही पुत्र के हत्यारे को अपनी बेटी सोप रहा है लेकिन साधू कुछ कह भी नहीं पा रहा है हां में गर्दन हिलाई सदावर्ती जी बड़े प्रसन्न हुए अपनी पत्नी को बताया कि साधू महराज मान गए है अपनी बीटिया का विवाह इनसे कर देगे इदर अचानक से सदावर्ती जी के गुरू महराज आ रहे गुरु महराज आये सदावर्ती जी ने उनका चरण स्परश की आशिरवाद लिया गुरु महराज जी ने कहा कि सदावर्ती तुम्हारा पुत्र कहा है सदावर्ती जी ने कहा कि वो तो भगवान को प्यारा हो गया है तो इश्वर के पास चला गया वैकुंट चला गया गुरु जी ने कहा कि तुम जानते हो आज किसने मुझे यहां भेजा ए सदावर्ती जी ने कहा कि नहीं आप बताइए गुरु देव किसने आपको यहां भेजा गुरु महराज ने कहा कि आज स्वय मिश्वर ने आपके पास मुझे बेचा आओ मेरे साथ कहा कि आथा तुम्हारे बेटे का अंतिन संस्कार उस्थान पर लेकर चलो सदावरती जी गुरु महराज को उस्थान पर लेकर गए जब लेकर गए तो गुरु महराज ने ध्यान किया और ध्यान किया तो सामने सदावर्ती जी कोन का बेटा दिखाई दिये जीवित बिल्कुल पहले जैसा गुरु महराज ने कहा कि सदावर्ती यह तुम्हारी परिक्षा थी तुम परिक्षा में उतेर्ण हुए सुक्ष और दुख को समान रूप से सुविकार करता है। जो भी व्यक्ति, दुख में भी वैसा ही महसूस करता जैसा सुख में महसूस करता है। उसे भी भगवान का आशिरवाद मानता है, उससे भगवान अती प्रसन्न होते हैं। जिसके मन में कोई स्वार्थ नहीं होता, निस्वार्थ होता है, सहज होता है, स्विकार ये भाव रखता है, मन में ये भाव रखता है, कि सुख देने वाले इश्वर हैं तो दुख भी तो उन्होंने दिया है और यदि उन्होंने दुख दिया है तो इसके पीछे कोई कारण होगा और इश्वर हमेशा दुख उसको देते हैं जिसे वो सक्षम बनाना चाहते हैं जिससे बेहद प्रेम करते हैं इश्वर जानते हैं कि किस व्यक्ति को मैं उतना सक्षम बनाऊंगा, उतनी शम्ता दूंगा जो उसे संभाल पाएगा, उसे वो दुख देते हैं दुख वास्तों में हमारे निर्मान का कारण बनता है, सुख का कारण बनता है तो जीवन में आपके दुख हारा है, तो उसे सहर्ष स्विकार करो, और जान लो कि यही आपके सुख का कारण है यही दुख हारा है, तो जान लो कि इश्वर आपसे अत्याधिक प्रेम करते हैं आपको सक्षम बनाना चाहते हैं आपको ऐसा बनाना चाहते हैं जैसा कोई और नहीं उसके बाद सदावर्ती जी ने जीवन में सिर्फ सुखी सुख देखा सिर्फ सुखी सुख देखा उनके जीवन में कभी कष्ट नहीं आया यदि जीवन भर सुखी होना चाहते हो तो आज जो दुख है उसका स्वागत करो और उसे सहर्ष स्विकार करो लेकिन ये होगा कैसे जब आपका विश्वास सच्चा होगा प्रगार होगा इसलिए तो कहता हूँ अपने विश्वास को मजबूत रखी अपना ख्याल रखी हरे एकिसन